हेलो सेडो फैमिली तो कैसे हैं आप सभी आशा करता हूं आप सभी अच्छे हों और आप लोग हमेशा अच्छे रो हमारा आज का टोपीक है वीकली वेबिनार एंड रैंडम स्ट्रक्चर मल्टी टाइम फ्रेम में आप लोग किस तरीके से अनालिसीस कर सकते हो मतलब गोल्ड का जो मुमेंट है किस तरीके से कैच करो और गोड को कैसे आप गोल्ड की जो मूव ले सकते हैं की old मुमेंट गोड की कैच कर सको तो मैं पहले आपको समझाता हूं जो बात सच है वो बिल्कुल सच है मैं पहले किलियर करना चाहूंगो तो 100% कुछ नहीं होता है माल नीजी अगर मैंने आपके एक लेवल दिया एक्जामपल कि यह लेवल है तो ऐसा नहीं है कि मार्केट उस लेवल पर आएगा और वहां से म देली भी हो जाता है समझे लिए मतलब होने के भी चांसिस रहता है तो कुछ भी 100% नहीं है आप कितनी भी प्रैक्टिस कर लो 100% इतना थीं ओके यह बात मैं आपको पहले ही बताना चाहरा हूं 100% कुछ भी नहीं है ओके तो चलो इधर बात करते हैं सबसे पहले मार्केट क् कि रेली टाइम रेमें मार्केट नहीं किया है तो जब भी अपना structure में ड्रो करना है अनुक्त कुछ क्या होता है इसमें कि कि टरीके से चेक करें क्या हम किस तरीके थी क्या चीजी देकर धर कि वह से लोगं फिल होते तो दो तरीके से आप के पर सोते हैं अभी आपको दीख रहा है आपको क्या做 यह अधिन फाहई रहा है अब यहां क्या करो एक एक ऐसा आइटिफा लोजिंग मिली थी प्रोपर तरीके से ओके अब आपके पास ट्रॉक्चर में किलिए यह हाई यह लोग दैन अब मार्केट ने करा इधर कोई स्टॉक्चर रेक्टना करके हमारे लोग को सड़नी प्रेक कर दिया अब आपका जो मार्केट अब ट्रेंड में था क्या है आप लोगों का मार्केट गोह ऽयोगों करना या लोड़नी करना तो किस तरीके से इसपते उसमें जरूरी होता है इन्डूजमेंट और इन्डूजमेंट के लिए काफ़ी ज्यादा जबूली होता है कि आप लोगों को वैलीड फुल बैक आए लाइक अगर आप मार्केट यहां से देखोंगे होगे जो भी इस तरीके से आप को भी एक इन्डूजमेंट नहीं किया है haram कोई नहीं घृट नहीं यद मार्किटे ने अब आकर हम्चेक करेंगे जो हमारा इंडिसमेंट था उर किस लेवल पे राइक अगर आप च्गउट करोगे तो आपका इंडिसमेंट पर शक्रिज में देखो पहले यह जो önफा यह कहले ता यह स्को लोब्रेकर 209 बोबल भी और मार्केट सिधा नीचा सिधा नीचा निगा हममार्केट डाया भबस इसे frame फिर related लाक, इससे उपर उपर कहीं भी आपका इंडीुस में नहीं लिया तो मार्केट यह आपका था जिसके कारण आपके पस की ओ गया था आफका लोग अब अब संगर आप चैकाउट करोगे ही हैं हैं य데 मार्केटी या दे लेखिवर हम सेल कहाँ कर सकते हैं तो लाइक Bible टाइम प्रेम का बाइगा मूव जा रहा है और बाइगा मूव बाइग कहा तक जाना चाहिए जो बात आती है बाइग प्रोसेस की किस लेवल तक आप लोगों भी जाने चाहिए तो लाइक अगर आप इधर अपर साइड देख हुए है तो अपर साइड आप चेक आप प्रोसेस आप एक कैंडल फाइंड आउट करो जो क्या हो आपकी प्रोफर अन्मिटिगेट हो जहां से आपको लगता है कि हां मार्केट क्या कर सकता है आपको पॉसिबल मूव दे सकता लाइक आपने चाक आउट किया यह इंसाइड कैंडल अब नहीं है क्योंकि यह लोइस अगर आप चक करोगे तो जो आपका जोन है वह पॉसिबल सेनेरियों गिलिए छोटा जोन भी आप लोगों के पास बन गया है एक छोटा जोन भी प्रुस्टेज्ट नाव हां फिर फोन में आपको क्या देखना इससे अब अब डिट आपको फोन जोन को अनकी दिए एदर तो ऐवरिभी विटीम पिटीन हमेटी लिए हाँ इसके उपर आफ प्रवन फाल्म में आप लोगों का एक यह जोन था लाइक ओके यह वाला जोन आपका एस बन में क्या है बचा हुआ है for selling purpose हाँ अगर मार्केट आएगा हम क्या करेंगे इस लेबल से एक यह कोशिस करो तो आपका जो डेली एंड एच फोर का था उसके अंदर जोन इडेंटिफाई करो नाओ यू कैन सी इदल प्रोपर क्या है आपके डेली एचफोर अग यह वाला मीन हमारा जोन बचा हुआ यह जो जोन था मारा में था खूंद के जोन क्या था में जोन थाक जहां से अमें क्या करना है अपना सेल या बाय करना हो के लाइक यह जोन अभी आप देखो इसको मैं हटाता हूं दो जोन आपके पास है यह यह क्या आपकी वीगन मिटिगेट थी वही जोन आपका आगया तो यह आपका तेकुछ जोन तो इसी को अब आप छोटे टाइम फ्रेम में अगर देखोगे तो सेवल पर आए और सेल जे ओके यह डेली का मारा स्टक्चर है और इसको चेक आउट कर लेते हम किसमें अपना एज़ फोड़ी एच्वन में देखे डेली से सीधा एच्वन में क्या स्टक से चल रहा है नाव एच्वन में अगर हम देखेंगे अपना जो मार्केट का मूव है किस तरीके से मार्केट में लिए क्योंकि डेली में डाउन ट्रेंड है तो एच्वन में क्या पूसिवल मूव मार्केट कर सकता है और जो मार्केट की मूवमेंट है वो क्या है तो सबसे पहले जैसे चेक कर लेता हूं हेख कि अब وتब है है तो वह ही एक डाव आधेंटिफाइए कर वह हाइ जिसको मार्किट में छो लंसक्र भडित गया आप देख सेक्ट. हे यह हमारा क्या है इंड़ी झाल इंड्विंट हां अ हुद फॉर्चि के यह हाई hypocrisy हो अन्हें यहां पर जागे आपका ब्रेक ब्रेक हुआ उसको लिखेंगे रेकाफ स्टॉक्चर कब क्लोजीं में लिए क्या मिल चक है अबब साइड एक क्लोजिंग मार्केट दे शुखें है नेको यह था यहां उप हुआ यहां फिर यह थोच भी है आपका क्या होई tenho है ले क्वाइक हुआ है में तुम है कि आपके पास आपकाлем थैर्डकार थे बात करें तो हमारे इंद्यूज्मेंट का है स्विधा यहाँ अधिसिजव अभेशिय अव innanda क्यों है कि अगर आप अग्राब के लिकिदर ना अधिकर यहां से बीफेय करते एक मार्केट में ब्रेक कर दिया हमारे लोगोको हो ब्रेक कर दिया है हमारे आपको कि यो चेंज चरप धर डरक्टर डली में भी डांगे दाउं चैड़ था एंड श्रॉबट अब कर डान दे और आपकर दूस्मेंट यह आपकी क्या बनिए आएफिसी कंडल जहां पर आपका हाइअ मेजर इडिवेंट होता है। होस्किया हुते हैं आपके आएफसी कंडल सी और आपका लोग भी कनफर्म आप्र आपके मार्केट ने से डंगली आपके लोग को भी ब्रेक पर जाए अगर हम इधर चेक करेंगे मार्केट पुल बैक ब्रो करना सीखिए सबसे एजी वे में वातच एंट को देख लीजिए अना रख़र ए फिल्क पर खांग किरह मार्केट में सबस्क्राइब यह अपर आप लोगो क्या था है यहां इंडश्यूमेंट में ले लिया तो सिस्ference बें जरी अपर ऑगने का सबस्क्राइब आप ऒहांखिए नग कर दाते हैं? तो फिर जो नेक्स्ट लो था लाइक आपको इसके नीचे से लेनी तब यह आपका ब्रेक उप्स्ट्रक्षर होगा उसको भी मार्केट ने स्विप कर लिया तो अभी क्या पोसिबल सी ने जिए में भी मंडे जो मार्केट ओपन हो शायद मार्केट कहां से इस वाले लेवल से इस वाले लेवल से मार्केट है क्योंकि इस से उपर अगर आप चेक करोगे तो एवरीतिन इस निटिगेट ओके यह जोन बचा हुआ है और यह इसका भी तरौन जोन है आपका है यह वाला क्योंकि इन में क्या हुआ आपकी प्रोपर लिक्विडिटी भी हंट हुई है प्र पर इम्बैरंस है प्रोपर इसके उपर लिक्विडिटी भी आप लोगों क्या है अवे लेवल है आप लोगों क्या है प्रोपर है पर लिक्विडिटी भी अवे लेवल है यह प्रोपर लिक्विडिटी भी आप अवे लेवल है जिसका रहनी यह जोन भी काफी जादा आप का मार्कट यह लिक़ूड़ टो चुक है तो यह आपका मार्केट का जो एक रए्इंज है जिस कि сб लो लो स्वीप हो रहा तो जब मॉंडे को मार्केट जब ओपन हो तो इस लेवल पर टैप करने के बाद मार्केट नीची आए और बात कर लेते हैं अपने कुछ सेशन बेस्ट जो हमें मार्केट में ट्रेट्स दी है प्रीएस विक में क्या किया है चेक करते हैं बहुत से लोगों को हमेशा चेक करना है तो प्रीविएस वीक में आज पर सेशन बेस हम चेक आउट करेंगे अगर अपनी ट्रेट्स तो यह मारा प्रीविएस वीक ताना आता है कि अगर ऑगे परस्ट अब यह देखो मार्केट में क्या अगरा सेशन का हाई स्विप क्या है अगर इसको चेक करोगे तो आपको पता लगेगा सेशन का हाई यहां पर स्विप हुआ है सीपे होने के बाद आप इधर आप जंड करके देखो बूंज भा अपि प्रोपर आपसे हैं सेशन हाई सी पोने के बाद dlatego से सिंगल कैंडल ओ원 ब्लूग का बंता जब इसको डूरूजिन मिल जाती यह क्लोजिन दिया अंड यह क्या था आपका सिंगल कैंडल और वल मार्केट में जब क्लोण साथ मिटीर करा तो यह इस निगेट करा तो यह इस तरह से क्या करता है हम देखते हैं और कुछों मagement क्या है ऑपने लोट को किस तरीक़ से यह सिंप करेइस थे तो मैंनि शिंप traff inclus सबसे पहले में आपको बात बताना चाहता हूं जब भी आप लोग ट्रेड करते हो तो आपको कोई भी रिस्कानिक में पिसगोट नहीं होती है लाइक आपको सिंपल से क्या देखना है आप अपने अकाउंट का या तो वन से टू परसंट यूज की लिए सिर्फ लोग लिए अगर उसमें भी कंशीजिंग होती है तो लाइक आप क्या देखो आप देखो सबसे पहले आपको स्टोप लोग जारा है ठारा विपका यानि कि अगर आप एक स्टेंडर लोट लगाओगे तो आपको कितना जाएगा 180 डॉलर आपका लोस हो जाएगा क्या हो आपका यह हंट हुआ क्या असल हंट हुआ तो 180 डॉलर आपको लोग जाएगा लाइक 180 रुपए आप रिस्क पर ले रहा एक्जम्पल के लिए सिंपल ना डॉ डॉलर डॉलर चोड़िए डिरेक्षाम के अपनी करंसी आइनल में बात करते हैं 180 रुपए आपको लोस होगा तो अगर 180 रुपए आप लोगों को लोस हो रहा है तो में भी आप लोगों को कितना प्रोफिट लेना चाहिए 400 रुपए अगर आप 180 का लोस ले रहे हो तो कम स रुपए से अगर आप 2 या 3 की सोच होगी तो आपको अच्छा खासा प्रोफिट होगा तो जितना हो सके 1 इस्टू 2 एंड 1 इस्टू 3 रिस्क रिवोड का कोशिस करिए यह हमारा 1 इस्टू 3 था जो मार्केर ने दिया दे कि बात जो है वो जैनुएन है अगर आप 1 रुप का रहे हो और उससे सोच रहे हो कि मैं सो कमाऊंगा तो यह बिल्कुल जैनुएनसी बात नहीं है ओके साइकोलोजी को थोड़ा सही करो आप लोग तो आपको लोगों को पता लगेगा जब आप लोगों की साइकोलोजी एक्टम सही होगी ओके तो अगर एक रूपा लगा त तो इसको छोड़िया क्योंकि मैं पहले बतारो इसमें न्यूर्क में ट्रेड करना टाफ होता है ओके अपने न्यूर्क में कोई ऐसे सेशन का हाई लोग दिखा है तर भी ट्रेड करो वनना रहने दो सिंपल सी जेनरेंजी बात है लालच मत करो लालच करोगे तो आपका ऐस इसमें ट्रेड करना था सबसे पहले कहां खोलूजिंग होने बाई जबरिंडियुजमेंट मार्केपने इंडियुजमेंट ले लिया एंड बिलोव इट सब किसमीट्य के ता चिर्फ यह जोनने मीटिगे ता आपका पूंसर लाइक यह वाला जोन क्या ता आपका अनमीटि 1-3 ही risk reward था, मैं यह नहीं चेक करता हूँ कि मेरा मेरा कुछ stop loss यहां पे था, okay? And 1-3 मेरा कुछ यहां something बना था. क्यूंकि मैं यह नहीं देखता कि मुझे कितना pip का target मिला है, like मैं genuine की तरह बात करता हूँ कि हाँ, अगर मेरा 1.00 तो मैं कितना profit लो, क्योंकि low मेरा यह था, इसलिए मैंने यह low पे अपना लगाया था, max to max low, stop loss मेरा यह low पे था, okay? Genuine सी बात है, अगर मेरा 1.00 रुपए जा रहा है, तो मैं 3 की उमीद करूँ ना कि उससे को 100.00 रुपए कमाने की उमीद करूँगा, okay? लाइक, next time क्या हुआ है, अब आप दे सकते हो, एसे वा लोग से नीचे क्या हुआ है, sweep, एसे के लोग के नीचे क्या हुआ, अगेन आपका sweep, अगेन क्या हुआ है, आप लोगों का sweep हुआ, after sweep, closing matter करती थी, market में जब इसके high super closing लेगा, इस candle ने, sweep क्या है, जब उसके high super आपको क्या मिलेगी, closing मिलेगी, like इसके high super closing कहां मिलिया मैं, इसने इसके high super क्या करी, closing दे दे, okay? after closing, यह आपको इहां से trade करना था, इस वाले लेवर से, यह वाला आपका stock loss था, अगर कहीं बार अगर आप लोगों stock loss बड़ा जा रहा है ना, तो trade लेने की ज़रूर्ट नहीं है, okay? trade मत लो, अगर stock loss आप लोगों का बड़ा जा रहा है, तो trade रहने दो, ऐसा कुछ नहीं है, daily trade अगर हो गए, तो आप लोगों तभी पैसा बनेगा, simple सा, अपना quantity बड़ाने से रोड़ी है, आप लोग अपनी accuracy बड़ा लो, उसमें आप लोगों को काफी जादा फायदा होगा, अगर आप लोग किसके तरफ फोकस करोगे, अपनी accuracy की तरफ फोकस करोगे, ना कि quantity की तरफ, बड़ा लोग खूब शारी, और फिर उसके बाद अपना अपना एसल हैंट करा लोग, तो कोई फायदा नहीं है, फायदा की ट्रेड लेगा, और नी फोकस ओन यूर एकुरिसी, जब प्रोपर ट्रेड दिख रही है, लाट मैं सिपर ट्रेड पर ले ट्रेड करता हूं, जब मुझे कोई सिव疫 corn के लिए, फ़ीश solaire मिलता है, लाँज तपर लिए खियो नवश अपनूने करेंव मुवाम ट्रेड यहार महीओ लोपर ऐसे पीलिए लिए, नहीं है तो हम ँजिसक क्यों लैं सिंपल सी बात हमंढ़ी क्यों ले लाइग अब आप इधर do coupon क्लोजिंगूज ओ चुक्वित तो कि बार्ट इंग लेन्डू में दा समय और मार्क शौहचार मे Kramp बेलो पहली यहां असे वाला तोप पर यह बचा था एंड जश्ट अब विट आपकी सिफ यह वेगान में टिकरती है लाइक ठीए और इधर क्या हुआ था मैंने ट्रेड फिफ्टी-फिफ्टी परसेंट पे लिया था अब इधर सिफ मैं प्रॉपित लिया था लाइक यह यहां तक शूट आया था इसमें कि यहां पर मुझे लगा था कि में भी मार्केट यह जोन लेने जाए क्योंकि यह क्या था आप लोगों का एक्स्ट्रीम वन जोन था और यह जब भी सेजन पर ट्रेड करनी है आपको लाइक तो आप क्या देखो सबसे पहले अपना कि जो आप रिस्क ले रहो कितना ले रह को जब भी ट्रेड करो लाइक मैं इधर ट्रेड कर रहा हूं तो आपको ना एक चांसी रहता है मार्केट को नीचे आने का अगर जैसे लाइक यह जोन पर अगर नीचे सब कुछ मिटिए तो वह जोन काफी ज़्यादा आप लोगों के स्ट्रों होते हैं इधर चोटा सथा यह उपर एक जोन अन्मीटिगर था जिसका ठुड़ए चैसे थी मार्केट क्या कर सब्सक्ता है वापस वापस यहां से मार्केट वापस क्या हो सकता है उपर जहता है तो वह प्रोब्रूम थोड़ा है ए हुआ निए क्लोजिंग होने के बाद इंडिशूलेंट और किया था इंडिश्मेंट यह सिर्फ एक एक एक्स्टीम जोन बचाता है जहाँ पे आप मुझे कोई भी दर की बात हिए यहां पे मुझे कोई भी डर की बात नहीं थी क्या है मेरे सिर्फ यह एक्ष्टिम जोन बचाता लाइक इसको इस तरीके से इसका वन इस्टू थी था यह वाला लेवर ओके तब क्या हुआ वन इस्टू थी नहीं लिया ऐसर हंट वा बिसे एक्षाप चाहे तो मैं आपको यह भी बिता सकता थे कि गाइस यह ले लो बट आज़ा कुछ नहीं है जो जैनुन सी बात है वह जैनुन है ओके वन इस्टू थी मैं लेने की कोजिस करता हूं और आप लोग मैस्टू मैस्टू टू लोग क्योंकि एक रूपा लोस लगा रहा है तो दो रूपे मिल रहे हैं यानि कि दस में अगर पांस छे साथ प्रविद मत करो उसके 2% सुपर लोस जाने की तो यहां पर मेरा हंट वाइसल अब इदर क्या हुआ है इदर सिफ हमारी क्या हुआ है क्लोजिंग आफ्टर क्लोजिंग क्या हुआ यह क्लोजिंग हो चुकिया और लाइक मेरा इंडूजमेंट की दर रेस लेवर पर आप चे बदढ़क मेने किआ थेिता सा थिफ हैं चीज याद पर पर पू neither ऐख दर का स्टोप्लेस होनाँ ची कि ह सफ़ाइक तभ हा प reduction लुए है कि दर राभिने आप स्का स्टोपोलेस होने थे तब आप को क्या होगा भी प्रॉफिट और अप लोग का प्रॉफिट नहीं हो पाए एक चीज याद रखो, आगर कर भी टार्गेट मिल रहा है लाइक, अभी भी ऐसे हम नहीं है, अट मैं आपको जनुइन सी बाद बताना जाओंगा, इधर मैंने कोई 1-3 नी लिया था, सिंपल सा इधर जो मेरा टार्गेट था, मानता हूं मेरा स्टोपलोस थोड़ा बड़ा तो इधर पर मेरा क्या था सम्थीं, ये वाला, ये वाला ओड़ा ब्लोग ही था, बस मेरा टार्गेट इसको, ये वाला ही ओड़ा था, मैंने पहले ही बताया, वन इस्टो टू अपना मैक्सिमूल इसकी बोर्ड रखो बस, इतना वन इस्टो टू जाला था, ओके, अड़ प्रोपर आपको किलियर दिख रहा है, तो आप लो, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं है, आपने ड्रो किया तो अधर जागा, सम्टाइम ऐसल भी हंट होता है, और कभी भी जोन से उपर मत रखो कर जोन से पीछे कोई पूल बेक लाइक, आप दे सकते हैं इस से पीछे एक्स्ट्र होता है, यह क्या होगी आपका मार्केट नीचे की तरफ लाइक आपको इन्डी इसमेंट के बाद हैं डैंगी संब्सक्राइब कर लेंग होता है, मार्केट ने बाक बात कर आए लाइक थे नहीं को क्या ब्रेक ता अधर आप देखोए सबसे पहले दिखिए लो क्या हुआ आपके हमंगे उन्हें रहता हैं यहां सी टॉ पलेंगे के आपने से मारकत ने की यह मारकें यह सी 맞는 मैं यह यह से सिदा के दिया इसलिए सिप्सक्राइब यह बार बताँ चाहूंगा जब भी ट्रेड करना है maximum time कल माल निजे सेशन हुआ एंड आपको सेशन में नीचे के तरफ क्या मिना स्विप अच्छा बाई देल सकता है फुल लंडन एंड जब भी ट्रेड करने ना maximum time कोषिस करो वी ट्रेडा earned sorry नियंदर कि रहा हो लंडन नियोक में मत करो रेख देखां वन ट्रेड ट्रेड इच्छी ओसरे क्टव तो आप देख सेथ क्यों मतलब जितना भी ज्याज़े ज़्यालतर मैं लंडन में करता हूं मत करें नियॉपार्यक था है एंड उसमें stop loss होने के ज्यादे चांसी होता है तो यह हमारे कुछ ट्रेड करते हैं जब मार्केट जोन में आता है तो जोन की ट्रेड करो जब जोन में नहीं आता तो इस तरीके से आप सेशन बेस पर ट्रेड कर सकते हो तो इसी के साथ ही आज का हमारे weekly analysis यहां पर complete होता है हम मिलेंगे आपको अपने next weekly analysis में